प्लूट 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 सेवने वाले अपने इंकाउंट करा होगा आपको फाइनल आंसर फाइनल आंसर नहीं पोछ रहा है अगर ऐसा कुछ दे रखा है और आपने कुछ भी स्मार्ट रहा है अच्छा मॉट 10 की पार 9 प्लस 7 तो चीए सिंपल आंसर निकालो और रिटर्न करने से पहले मॉट 10 की पार 9 प्लस 7 कर दूंगा वह सही नहीं या वह सही नहीं है क्यों सही नहीं है जैसे मैं आपको दिखाता और फिर लगा दि आपने ही लूब एक्वल की टू और इसमार्ट ट生 कुछ प्लस्सेवल फार ने क्यार ब्लस तो अहां और आपने म अपने लॉंग में फैक्ट को रख रख रहा है और लॉंग से बेटर आपके पास अवलिबल भी नहीं है जावा में बिक इंटीजर है बट उसकी करते रहें देन वन फ्री फाइब डिजिट स्टोर कैसे एटीन डिजिट के बाद चीजे नेगर्टिव हो जाएंगे या और वह साइक्लिक खूंती रहीगी जब आप इस फॉल्ट से निकलो के दिन इस फाक्ट की वैल्यू करेक्ट नहीं होगा यार और यह एक रैंडम सी वै होता है तो सब्सक्राइह करते हैं करते हैं और ऑसन कभी भी अवर फ्रोâu नहीं होने जांगी ऊवर्फ्रोह उन ही स्कते हैंसे पर oni منटीप्लitel लक के सब्सक्राइब कर πα 확elli समर्टिपिले करते हम उससी टाइम में मोर डाँ माब हैन प्लस डेन होगा इससे फैक्ट की वैल्यू कभी भी 10 की पार 9 प्लस 7 को खॉस नहीं करें कि आई की वैल्यू अफकोस 500 के विदिन है बाट लॉंग के रिइंज में होगे से इंके पार नाइन के पर नाइन के पार एक सब्सक्ट सब्सक्राइब करें किसी भी स्टेप में पर नाइन के पार नाइन प्लस-7 रहादी इंगा वैल्लियों नहीं होने देंगे कि अच्छे यह mathematically सही क्यों है एक final answer लेके बाद 10 के पार 9 plus 7 लेना and each step पे 10 के पार 9 plus 7 लेना वो दोने same value कैसे देंगे यह mathematically prove करा जा सकता है जो मैं आपको प्रूव करके दिखाऊंगा उससे पहले आपको कुछ-कुछ और बताता हूं सो जैसे अब आप 10 के पार 9 plus 7 ले रहे हो कभी-कभी यह भी sufficient नहीं होता है कैसे sufficient नहीं होता जैसे मैंने आपको दो number multiply करने को दिए a and b but a and b की value 10 के पार 18 तक जा सकती है यह दोनों खुद 10 के पार 18 है possibly कि अगर यह दोनों 10 के पार 9 plus 7 तो बात बनेगी नहीं क्यों बात नहीं बनेगी 10 के पार 18 इंटू 10 के पार 18 यह बंदा क्रॉस कर चुका है आपके लॉंग को 10 के पार 36 अगर यह multiplication क्रॉस कर चुका है तो आप मॉड यह कुछ random सी कर लिवा चुकी होगी फिर इसका मॉड से यह को के सो इसके लिए आप क्या करने वाले हो something ऐसा क्या एक को पहले 10 के पार 9 प्लस 7 से मॉड करो फिर इसे multiply करो बी मॉड 10 के पार 9 प्लस 7 से तो यह दोनों 10 के पार 9 प्लस 7 के रेंज में अभी आपने मॉड इनका मॉड इनका मॉड के सब्सक्राइब तो फिर से मॉड करो इसे पार 9 प्लस 7 तो यह करते हैं चैब यह यह दोनों 10 के पार 18 के रेंज में स्टिल लॉंग में स्टोर करे जा सकते हैं तो आप सिंपली ए प्लस पी मॉड 10 के पार 9 प्लस 7 करते हैं तो बात बन जाएगी यह लॉंग में अगर जो नहीं तो आपको लॉंग में स्टोर करना होगा यहां पर यह दोना इंक में यह बंदा इंक में इंका मट्लिकेंशन आप लॉंग में स्टोर करơi। क्यों दो इन क्रूब तो सब्सक्राइब कर दूंगा अभी के लिए प्रूफ देखते हैं के सो जैसे एंटु बी के लिए अगर में देखो एंटु बी और एंटु बी के लिए देखते हो और एंटु बी लेखते हैं真हते हीं रिमेंडर सिरफ रिमेंडर क्यों से मैंने कुछ ऐसा लिख दिया कि भाई M into Q1 plus R1 के फॉर्म में आप इसे लिख सकते हो फिर B को ऐसी M, यह M जिससे आप मॉड लेने वाले हो, M into Q2 plus R2 के फॉर्म में लिख सकते हो कि आप लिख एगे अब A and B की वैल्व यहाँ पर रिख कर तो, M into Q1 । इन्टू M into Q2 ब्लस R2 को इसका पूरे का मॉड दें करना चाहते हो ही उसे मोल्टिप्लाइ करोगा इसे मल्टिप्लाइ कर दो सो ऐसे गर आप मल्टिप्लाइ कर के विए तो नंत इस सम्धिंग something m into q1 into m into q2 plus m into q1 plus into r2 plus r1 into m into q2 plus r1 r2 and it's pure a commodity right simple it's a similar to it's a similar to it so it's not a part of it's a zero of it's a multiple mk multiple ko java m se mod karo way answer zero ybm ka multiple ybm ka multiple ybm ka multiple so ultimately you have a remaining that is r1 r2 come up r1 r2 tha kya dhyan se dhna r1 kya ta a ko java m se divide karte hai then joh reminder a ko mne kis form me likh rakhata m ke multiple ke form me likh rakhata so r1 is nothing but a ko java m se divide karte ho then kya value athi hai r2 r2 is nothing but b ko java m se divide karte ho then kya value athi hai yeh tu oopper likh rakhya yeh part oopper likh rakhya a into b modem is equal into a modem into b modem kya hong ka whole model yeh exactly ahi chiz mahi nne bata ya ta okay so mathematically iisa nikaala jasakta hai right okay so ii athi summarize karta ho dho chis jimani bhi batai ya so add that now kisi bhi line pere aapnei likh rakhkha a plus b b ose replace karta ho kis se replace karta ho a plus b modem kisi bhi line pe a ultimately mod 10 ki pa 9 plus 7 chaathe ho jenna kabhi bhi overflow nii hoonny dhe sakti so aap a plus b modem karte ho ghe achha multiply jay karna hai multiplication agar multiplication hai then a into b agar kahi bhi aapnei likh rakhkha hai to a into b isse long ke form me na isse long ke form me convert kena okay phir se phir se a modem into b modem fir isse long me convert kero kyo yeh dho na 10 ki pa 9 plus 7 se smaller hai but multiply you ka long me jasakta hai phir is puray ka modem right similarly subtraction ki agar hama baat kere to subtraction me pata kya hata hai jib aap a minus b kare jay ho a minus b kare jay ho then a minus b possibly negative a saakta hai kaisi negative a saakta hai let's say a ko aapnei kisii or line me mod kare rakha hai aapnei code me not necessarily siraf subtraction ho multiplication and subtraction dho nahi ho sakte hai and b ko bhi aapnei mod kare rakha hai let's say mod kare lyo abhi ki ke liye let's say something kya zoom kare lyo let's say something 10 hai let's say something 10 hai mod ki value okay so agar 10 agar something mod ki value 10 hai aur aapnei mod lye rakha hai a ki value something a ki value let's say 12 thi and b ki value a is 12 and b ki value is 9 ab a ko aapnei mod 10 kisii pehle ki step me lye rakha kisii different step me lye rakha hai agar aapnei mod 10 ka rakhha aapnei 12 ko 2 b ko b ko bhi aapnei 10 se mod kare hao ba but is ki value 9 hooghe to ye banda negative a jae ga ok ye banda negative a jae ga ab negative minus 7 mod 10 hooghe to ye minus 7 hooghe to ye minus 7 hooghe job aap computer me kabhi negative number ka mod kertte ho then remainder negative ye aata right but mathematics me mathematics me mathematics me aasi cheezy hooghe kya remainder ka mod kabhi bhi negative naga saakta ok usse positive me convert karna hooghe so yehaan bhi wo part karne ki zota yaam negative me leave naga saakta mathematics wali cheezo follow karegi hai so aap is minus 7 ko plus mod karehoge right and phir isse ek bar mod karehoge 10 se ok so this is 10 minus 7 10 minus 7 3 and it's ka mod 10 is 3 ok so yeh phir se mod kira kya not necessarily negative hooghe ya kya ptah positive value ok so positive value to yeh handle karnega jasay let's naya be plus 7 value iot to plus 7 7 mod 10 mujhe 7 e chahiye aapne 10 add karra kya aapko pata nahi yaaapne negative so 10 plus 7 17 mod 10 that is 7 fit se aajayegi value ok so plus m mod m karne se negative remainder wali cheezy handle hojaatia good positive remainder to woh handle karne ki zotni and woh handle all right all right so aap a minus b woh kiasse handle kar sakti ho yeh dhekho a minus b ko aap two tariqe se handle kar sakti ho joo bhi aap magk mundo ka mo jayaghi a and b maknow yaa, log man in ka b mod lena hoba okay all right all right second kya agar a minus b mod m smaller than 0 जो आ है देन ए बाइनस भी देन ए माइनस भी माड अगर स्मालर दन जीरो ए देन ए माइनस भी माडम फ्लेसंट विन चेख कर लो कि यह नेगेटिव वल्यू अब प्लस कर आ एप यह सेकंड मॉड सेव लोगया सब्सक्राइब कर दो ऐसा अगर नेगेटिव आज़ा दिन प्लस एंग कर सकते हो लास्ट इस मुल्टिप्लिकिस कि अधिन नाट लास्ट इन नॉटिप्लिकिस इस डिविजन स्लाइटली ट्रिक्या इसका मॉडम डेरिकर अधिक गम्यूंटिबल नहीं होता है कि इसके लिए हमें कुछ करना आता है कुछ स्टाडी करना आता है एक्सीज नहीं कर सकता रही तो पता है क्या आपका अपने से पहले आप मॉड लेते आ दें एक वैल्यू कुछ मॉड की वैल्यू से चेंज हो गई होगी एक तो इसके लिए कर से हम उसे मैं आपको बताऊंगा उसके प्रूफ वगर को बताऊंगा है मैं अगर इसे कैसे करते हैं दिवीजिन पे डिवीजन को हैं में अलग से आपको बता दीता हूं कि एम अगर प्राइम नंबर होता है चोकि जनरली देर्ख वटाता है टेन की पार 9 प्लस 7 विचिज modular multiplicative inverse निकाल दिया, inverse निकाल दिया, क्या D को आप P into P raised को दिपार M minus 2 से place कर सकते, ये formats Euler's theorem और formats little theorem के थूप हो जाता है, so, एक तो मैं division पे अलग differently बनाऊंगा, जो formats Euler's ये से बता दूगा, then division के handle को with two, अलग से एक video बना दूगा, but अभी के लिए fact के तरह आप याद कर सकते हैं, अभी से multiplication में मैंने convert कर दिया, so next step वही, multiplication वाले सारे आप यूज करोंगे, क्या A upon B mod M is equal to A into B raised to the power M minus 2, if M is a prime number, if M is a prime number, तभी ये valid, okay, otherwise नहीं, so, ये था, ये था, okay, okay, एक और mod handle करना में सीखना चाहिए ऐसे तो, क्या A raised to the power B mod M कैसे हैं, ये भी देख लो, इसके भी proof को मैं division वाले में बताऊंगा, और formats little theorem में बताऊंगा, different videos में different proofs को बताऊंगा, इसे हम handle कैसे करते हैं, so, A raised to the power B mod M में, दो possibilities है, कौनसी कौनसी, first is, कि A की value ज्यादा बढ़ी है, B हमारे range में है, B हमारे int के range में है, अगर A की value बहुत ज्यादा बढ़ी है, इन दिस इस नथिंग बट हमारा multiplication वाला concept, कि ये बहुत सारे A multiply हो रहा है, जिस B times basically multiply हो रहा है, जिसमें इनकी value ज्यादा है, सो इन्हें एक बढ़ मुल्टिप्लाई करो, multiplication वाला mod के साथ handle करो, फिर next day multiply करो, फिर mod के साथ handle करो, इस नथिंग बट factorial thing, right, factorial thing with same multiplier, factorial में 2, 3, 4, 5, 6 से multiply करते हैं, यहां पर A raised to the power B में, A से बार-बार multiply करते हैं, okay, so one by one, A से multiply करा, फिर M करा, fast exponentiation में इसे में handle कर सकते हैं, इसके लिए अलब concept नहीं, multiplication वाले concept भी based है, second thing, second possibility is, कि B की value बहुत ज़्यादा है, दोनों की value बहुत ज़्यादा है, तोनों को combine करते हो, अगर B की value बहुत ज़्यादा है, जिससे आप mod लेना चाहते हैं, उससे ज़्यादा possibly आ सकते है B की value, then B को आप mod करते हो, M minus 1 से, M से mod नहीं करोगे आप, ओके, यह format, लिए तो देखेंगे, अभी के लिए आपका यह रा, यह रा concept, और राइट, और राइट, तो अभी के लिए इतना ही है, फिर में वीडियो बनाता रहूंगा, जैसे formats लिटिल थे, और में इसका प्रूव, और A, R, 2, 1, B, मॉडम में B की value greater, उसका प्रूव बताऊंगा, तो दिविजन का, MMI निकानल नहीं एक्जाक्ली सिखांगा, Extended Euclidean Algorithm के त्रूप के, यह सारी वीडियो आएंगे, अभी के लिए सिरफ कुछ चीजे, विद्प्रूव जैसे add and multiply, विद्प्रूव बता दिया, सब्ट्रैक्स विद्प्रूव भी बता दिया, डिविजन एंड यह दो नो, इसके प्रूव को हम पढ़ेंगे, विद्प्रूव के लिए उसके साथ प्रूव आता रहेगा, अभी के लिए, यूज करना आप जान गया, इस पर कुछ प्राक्टिस करें लोगे आप, मैं भी प्राक्टिस कर रहाँगो, कुछ क्ष्ट्टन्स के, सो चीज़े फिर समझ आने लग जाएंगे आपको, आलाइट, आलाइट, बेवाए, मिलते हैं आट नेक्स्ट वीडियो में, रहे,